हलो फ्रेंड वालकम टो आवर चालेंग आज मैं यहां पर रिव्यू कर यह कुकर का जो मुझे 399 में मिला है और मैंने यह फ्लिप कट से ओडर की हूँ यह हमेशा बताती हूँ पैकेजिंग के बारे में क्योंवी बहुत सरे लोगों का क्मपलेंग रहता है कि अच्छा नहीं है उनका प्रोडक्ट डियमज है तो मुझे अब तक के जितने भी मैंने ओर्डर की हूं तो मुझे बैकेजिंग बहुत ही अच्छा मिला है तो इसमें डैमेज तो बिल्कुल भी नहीं है यह है इसका हैंडल और यह विसल है सिटी इसमें था मैंने निकाली थी और यह काईट इसके बारे में वारांटी काईए कुछ लिखा नहीं है और यह है इंडक्शन बेस कुक्वेर सेट कुकर जो है लियो प्लस हां लियो प्लस का है और यह है थ्री लीटर कुकर और इसमें कोई भी आई-एस-ई ब्रांड का फुशिय नहीं है होल मार्क क्या बोलते है वो नहीं है यह तीन लीटर का है छोटा सा कुकर इंडेक्शन बेस यह में है मेरे लिए और यह है इसका हैंडल यह भी सेंड और इसका नाट और यह है उपर का कुकर का डापकन जो भी बोलते हैं कि अलियोपलस का है अच्छा है एक मिनित में मैं यह लगा के दिखाती हूँ अब इसकी भी लगए यह यह लग चुका है रेडी हो गया अभी कुकर मेरे हाँ तो यह है इंडेक्शन बेस कुकर कुकर जो मैंने फिलिप कर्ट से और यह मुझे मिला है 399 में और इसमें कोई अपया है यह यहषय आभी का हमकर नहीं है just like me कि लोगत ऊंप लें वीजुश शेसार और नहीं रहे तो रहता है अ कि यह यह वीड़ा बहुना और वेड्यी मुझे में पत्गते हमसिसेपित है दाल केसे रोत पकाते हैं बहुत नहीं इस टीब तो बस बोलने का यह है कि इसमें नहीं है इसके लिए यह अच्छा नहीं है ऐसा नहीं है यह लिए कंपानी का है और इंडेक्शन बेस है और इतने कम रेट में मिला है तो मुझे लगता है यह बहुत अच्छा डिल है तो मैं इसका लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बाक् आपको चेक करना हzess। रहाँ है अगर तीने लिए एक रहला डिले है अगर आपको कुछ अच्छा है ना छोटा सा कुकल अच्छ इपना ही थैंक्स वाचिंग